नवश्कार दूसरे बफिर साब सभी का स्वागत है आपके मन पसंदिदे यूटीब चैनल एड़े टूपर सैविन में जितने भी दोस्तों ने मुझे जोइन किया है सबसे पहली बात आज आपके लिए बहुत खास होने वाला आए शेशन क्यों कहास होने वाला आज जए चार राउंड से होते हैं निकलेंगे और पूरे सैंस को कवर करने के कोशिक करेंगे मैं क्या सही कह रहा हूं पूरी सैंस К आपको पहले राउंड से लेकर आखरी राउंड तक सिर्फ आने वाला है मिलोव आ तो ऺड़़गे को देख लिए मजबूर हो जाओगे इतना अच्छा खासा session मैंने बनाया है इसमें आपके लिए 4 राउंड रखें चार राउंड में जो सबसे पहला और जो सबसे मस्त round आता है, that is फटाफट round, दूसरा जो round आता है that is practice from yesterday session computer ये ppt लगाईए का जरा आज आपके लिए बहुत खास रहने वाला ये session, second round है that is practice from yesterday session कुछ yesterday session में ने कुछ questions करा आये थे, उन्हें दुबारा से लेकर आया हूं था कि आपके practice जान सकूँ, कि कल आपने वो session लिया था या नहीं लिया था round 3 is new session new session का मतलब नए questions जो मैंने add किये session में and the round 4 is homework मतलब जो homework आपको मिलने वाला है, so if you are ready guys then please share it तमाम groups में, share कर दो WhatsApp groups, Facebook groups और Telegram groups में क्योंकि आज हमें क्या लगानी है आग लगानी है, क्या लगानी है आग कैसे लगती है, ऐसे लगती है, ठीक है चलिए ज़्यादा समय ना लेती हुए आपके हम चलते हैं अपने पहले question पर यानि की पहला round, देखे मेरे सर पर क्या लिखा है फटा-फट round, फटा-फट का मतलब होता है मैं question पूछूँगा, एक line का question और एक line का answer और एक line में भर देना चाहिए, ठीक है जो भी है पहली बार जो यहाँ पर आए है जो कह रहे हैं, सर मैं पहली बार आपकी glass में आए है और keypad पर आपके हाथ क्योंकि जो सबसे पहले सही answer देता है उसका लिया जाता है, नाम इस round में पहले round का पहला question आपकी computer screen पर यह रहा पहला question who firstly demonstrated experimentally the existence of electromagnetic wave, यानि कि इन में से किसने existence को ढूंडा, किसने पाया सबसे पहले electromagnetic wave को, जी अभी सबी answer करेंगे, जी बिल्कुल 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 everyone, come on guys you can do it, आप answer कर सकते हैं इस question का, इतना tough नहीं है यह जितना tough आपका दिल मान चुका है, जितना tough आपका मन मान चुका है, इतना भी tough नहीं है, बस चुटकियों में याद कीजे, क्या याद आया, कुछ याद आया, आया नहीं आया, बिल्कुल याद नहीं आया आप लोगों को, तो इसका जो सही answer है, that is a hand rich Rudolph हट, इसका सही answer है, और computer जी मैं आपको कहूंगा कि आप भी इस प्रशन को याद रखिये, क्योंकि आप से काम का है, क्योंकि जो भी हम तमाम सामगरी देख पारें, कहीं न कहीं, we are using electromagnetic wave, पहला question आप लोगों से miss out हुआ और आप लोगों ने answer नहीं दिया, मुझे थोड़ा सा बुरा लगा, अगली question के पर आपके पास भरबूर चांस है, क्या आप तैयार है, if you are ready, then please write, yes sir, ready, और दूसरा question आपके सामने ये रहा, आसान question, आसान चांस बनता है, question का answer सभी देंगे, the working of quads crystal in the watch is based on which effect, इन में से कौन सा effect वो है, जिस पर quads crystal कारे करता है, कौन सा ऐसा प्रभाव है, जिस पर quads crystal प्रभाव करता है, फटा फट राउंड का मजा ही या लग है, question देखो, answer दो, आता है, तो ठीक नहीं आता, तो आगे बढ़ो नाम लिया जाएगा, जो answer देगा, ठीक है, जूली सर्मा ने अब answer दिया, जो हैंरिच बोल रहे है, जूली जी माफ कीजएगा, आपने थोड़े जूली जूली time लगा दिया, ठीक है, don't worry, okay, so यहाँ पर दूसरी question कभी अब तक आपने answer नहीं दिया, दूसरी question का भी answer, पी स्क्रीन पर यह रहा, what is the wavelength of visible spectrum, द्रश्य spectrum की तरंग धहर्य क्या है, जो हमारा visible spectrum होता, उसकी तरंग धहर्य क्या है, देखे, यह question जो फटा फटा राउंड होता है, इसमें तेजी से मुझे करना पड़ता है, आप लोगों को थोड़ी तेजी दिखाने होगे, किसमे, session को share क करने में, क्योंकि जादा से जादा student होंगे, जादा मजा, जादा questions, जादा knowledge मिलेगी हम लोगों को, और एक और बात, मुझे भी जादा motivation मिलेगी, ऐसे, ऐसे, definitely, ऐसे sessions लाने के लिए आप लोगों के लिए, ठीक है, तो questions बहुत सही है, आपको Google नहीं करना है, कि Google बाबा के इसका answer है, जो कह रहे हैं, सर, options दीजिए, अंकीता, ये फटा-फट round है, अगर आप मेरे regular student है, तो आपको पता होगा, फटा-फट round में, options नहीं होते, इसके just बाद, जो option, जो round आएगा, that is, previous session round, वहां से options आने, start हो जाएंगे, ये ऐसा round होता, यहाँ पर आपकी knowledge चेक की जाती है, ना कि तुक्का, क्योंकि मुझे पता है, कि अगर मैं ये वाला round, options के साथ लेयाँ, तो सब पहले ही answer देने लगते है, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि आपका answer, आपके core knowledge मुझे पता चले, याद रखिएगा, 392, 700 nanometers, remember, mind में, टिक-टॉक, अगला question आपके दिमाग के लिए रहा, one astronomical unit is the average distance between, किन दो चीजों के भीच की average distance है, एक astronomical unit, guys, अभी भी आप लोगोंने share नहीं किया, मुझे दिल पर लग रही है, ये बात मुझे बुरा लग रहा है, क्या मेरे लिए आप लोग share नहीं कर सकते, अगर कर सकते है तो अभी कीजिए, आज ही कीजिए, कल की वेट क्यों करनी, और आने वाले time की वेट क्यों करनी, लिखिए सबसे तेज सेशन है, ये सबसे fast session है, और सबसे जादा knowledge भी यहीं पर मिलती है, कहीं आप यह सोच रहे हैं कि मुझे धर धर भटकने की ज़रूत है, बिलकुल नहीं क्योंकि हाँ, जितने भी दोस्ते हाँ पर आएंगे, exactly answer दिंगे इसका very good, ओके, जो कह रहे हैं sir, next time से हम आपका previous session भी देखेंगे, guys, ये आपकी बहुत बढ़ी गलती है, कि अभी तक आप मुझसे नहीं जुड़े थे, मगर आप जुड़ गए हो तो ऐसा जुड़ अब मैं इतने ही नाम ले सकता हूँ, उसे ज़्यादा मैं अपने session में देखेंगे, नाम नहीं ले सकता, मेरी भी मझबूरिया है, आप सभी जो answer दे रहे हैं, वो सभी सही है, अगला question आपके सामने यह रहा, number of basic SI unit is, इन में से किस की basic unit basically, हाँ, कितनी SI unit हमारी है total, ये पू आप लोग गुरूप study के लिए जातो, सबसे बड़ा गुरूप बनाओ, फटा फट से session कर दो इसे, ठीक है, अगला question आपके लिए, कितनी basic काई है, हमारी सबसे पहले जो answer आए, that is from सुभम तरपाथी, then गलत answer नंदनी ने दिया, उसके बास सुनील ने सही answer, साथ, साथ, सा साथ, साथ, then राज, एंद दलीप, जीया, दलीए, एंड राज, दीपक, सौमेश, एंड नितकार, संकित, सुभम, दलीप, हार सदीप, राज, दसौनाली, अब मैंसे ज्यादा नाम नहीं ले सकता, मेरी भी कुछ मजबूरी है, मैं भी कुछ गिनेचुने नाम ले सकता हू गाइस अगला राउंड आपके लिए खड़ा हुआ है मगर अभी तक आपने शेर नहीं किया अगर शेर नहीं करोगे तो अगली राउंड पे नहीं लेके जाओंगा क्योंकि मैं चाहता हूं यार एट लीस्ट यह सेशन हर किसी तक पहुंचे कोशन देखिए उस वगयानिक का क्या नाम है जिसने कहा कि किसी भी मामले में हम उर्जा को परवर्थित कर सकते हैं किसी भी मैटर को हम अनरजी में कर सकते हैं एसा कौन से सकते हैं आइंस्टीन एग्जेक्टली आइंस्टीन ने कहा वेरी गूड अलबर्ट आइंस्टीन तो सब्सक्राइल जो नाम आया देट इस फ्रॉम नाम ले देते हैं इशान शुभाम अंकित संचिता एंड डिपी आरेस जी नंदनी ने गलत आंसवर दिया अगें दें शुभाम शौ जो हमारे कल कुछ अच्छे लगे तो मुझे कोशन मैं रिपीट किसलिए करता हूं जो अच्छे कोशन्स होते हैं वह इसलिए रिपीट करता हूं ताकि आप उन्हें देखे और समझें उनका महत्व आखिरकार आपकी जिंदियों में कितना सेशन पसंद आ रहा है तो यह ब अगर आपने कल का सेशन देखा होता तो आज आपका से पहले आंसर कर रहे होते गाई सबसे पहले आंसर कर रहे होते मगर आए नहीं थे हम क्यों पढ़ें हम तो उन जगह से पढ़ेंगे जहां से जीरो नॉलेज सिर्फ और सिर्फ हाँ ठीक है शुब हमने कहा और options को दिखाते रहिएगा दूसरा question of the two bulbs in house दो बल्ब हैं house में घर में दो बल्ब है one glows brighter than other which of the following has a large resistance इन में से कौन से का resistance large होगा एक घर में दो बल्बों से एक बल्ब दूसरी के तुल्ला में अधिक उजबल है दोनों में से किसका पृतिरोध अधिक है तो options देखिए options कहता है पहला option the bright bulb the dim bulb both have the same resistance and the last is the brightness does not depend upon the resistance ये तो बिल्कुल खामा खाम वाली बात कर रहा है कौन कहता है कि resistance dependent नहीं करता depend करता है और कैसे depend करता है directly proportional depend करता है तो जिसमें अब देखिए जो brighter है उसका मतलब क्या है जो brighter है उसका basically resistance ज्यादा है और जो resistance बिसकली जिसका ज्यादा होगा वो डिम होगा बल्ब तो डिम बल्ब is the right answer for this question exactly तो नाम ले देता हूं मैं यहां पर रुपेंद्र है जिया है अंकित है दीपक है दिल्ली है रंजन है अंकिता और इशान है दिल्ली है वेरी गूड अगला कोशन आपके computer screen पर यह रहा computer जी जरा banner को side में सरका दीजिए क्योंकि answer हमारे ढक रहे हैं इससे ठीक है अगला कोशन आपके लिए राउंड तीन का बजर बच चुका है और अभी राउंड तीन कहता है कि जो वाचिंग नाओ होनी चाहिए वो कितनी होने चाहिए है 100 पलस होने चाहिए क्यों होने चाहिए 100 पलस क्योंकि जब ही session को आगे हम लेके जा सकते हैं ठीक है तो 100 के लिए अगला प्रिशन आपके सामने यह रहा the magnet is strongest near the magnet होती है वो कहां पर strongest होती है पोल्स only south pole center at the magnet or on equator from poles of the magnet तो जितने भी दोस्त है दोस्त बनता है बनता है न ठीक है बनता है न शेयर very good computer जी एक बार यह banner थोड़ा सा side में हो जाए तो और आपकी महरबानी होगी very good तो कोशन है कहां पर बेसिकली यहां पर बिल्कुल नाम लेते हैं बिल्कुल हां नाम लेजेंगे बिल्कुल महांजी अगली बार आंसर दीजे नाम लेगे बिल्कुल तो कोशन आ रहा है यहां पर options आ रहे हैं सर पोल पर पोल पर तो आंसर नाम लेते था हूं मैं रश्मित है शुब है संचिता है इस आगर है शुब हम हेया एख तो सभी ने नाम आपने अपना अन्म दوم कर रहे हैं रोपन तो कश कि मैगने के बारे यहां पूछा है कि कहां पर होती है जब करेजिम घूललक अलग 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 लाइट इस एल रफलेक्ट करता दिखाए तो तो वो basically कौन सी प्रोसेस है reflection of light Seren of light डिफ्रेकशन of light या फिर रिफ्रेक्शन अफ लाइट या पर रिफ्रेक्शन आफ लाइट गाइज जितने जोडेव्रृत हैं यार share कर दीजिए share कर दीजिए हमстले से त्ला से कितने दोस्त बताएं कि थूос कर सकते हो कल कितने स्टूडेंट यहां पर ला सकते हो यह मैं नहीं कहुंगा मैं टार्गेट नहीं दोंगा टार्गेट तुम साइट करोगा कि हम सर कल अपने साथ इतने स्टूडेंट से लेकर आएंगे पक्काएंगे इतने स्टूडेंट मैं सेशन में और जान डाल दूगा ऐसी ऐसी चीजे डालोंगा जो कहीं भी मार्किट में नहीं कराई जा रहे होंगी वेरी गुड नाम लेता हूँ मैं यहाँ पर जसिता संचिता दिल्ली रुपेंदर शागर रंजन शाहिल रवी अंकिता इशान रॉकिंग तो माफ किजेगा किसी का नाम भी नहीं ले पाता तो संधी प्रावत ने काई सर 500 तो 500 का एम रख रहे हैं कल आप बेसिकली यहाँ पर 200 ला दीजे का मैं बहुत खुश्य होंगा आप लोगों के साथ ठीक है अगर एक तारे का द्रवमान सूरे के द्रवमान से दुखना है इसका अंत किस रूप में होगा न्यूटरल स्टार ब्लैक होल वाइट डॉप स्टार या फिर रेड जाइन्ट के सहसाब से ठीक है तो आपको आंसवर देना जरूरी है आंसवर देना ऐसे प्रिशन का जितने भी दोस्त जुड़े हैं यहां पर एक बात मैं पक्का कहता हूं कि यार आप लोग ना महनत करने वाले इंसान हैं बहुत महनत कर रहे हैं बैठकर क्यों क्योंकि देखे आठ वजे कोई कुछ भी कर सकता था मगर आप सेशन में जुड़े होएं सबसे बड़ी बात होती है य जाओं अंस्वर्ण जीरां इयां यहां पर विल्कुल जैसा कि आप लोगों ने आऊन्सवर्ण स्टार नाम लेटा हो मैं रुपेंदर का अंकित का राहुल का प्रिंस का इशान का नितू का अंकिता है का जीहीवा का नितकर संक desalı और यहां रंजन भाया दो दो बार मत लि के साथ भी food particle plus saliva plus mouth acids and the fourth is food particles plus saliva plus mouth acid and plus bacteria in सभी से guys answer करते चलेगा वो इशान कह रहे हैं UPSC निकालेंगे UPSC इशान देखे UPSC तो क्या कहते हैं UPSC लाइक तो देखें questions नहीं है क्योंकि उसकी पढ़ाई थोड़ी ज्यादा descriptive हो जाते हैं मगर यार एक बात कि मैं guarantee देता हूँ इस session को देखने के बाद science में दम बना लोगे अच्छा कर लोगे science यूं करके आओगे questions देखा खाजन ठीक है very good तो नाम लेता हूं मैं कुछ अच्छे questions का जैसे कि जिन्हों आंसर दिया चिंटू है रॉकिंग है रुपेंदर है नितकार से हैं और शाहिल है ठीक है और नंदिनी हैं very good तो इनने आंसर दिया कि यह सब मिलकर दातों पर निर्मित प्लैक्स बनाते हैं जो दातों पर प्लैक्स आप देखते हैं वो सभी बनाते हैं अगला question आपके लिए रहा by whom estrogen is produced estrogen का इत्पादन किसके द्वारा किया जाता है बहुत आसान question बहुत आसान question चाहे मैं बात करो मुन्नी ने से आंसर दिया राजकुमार ने से आंसर दिया रंजने से आंसर दिया पिछले question का और हाँ एक और बात महिया question को देखते ही ऐसे मतले लिखा करो d a v d ऐसे लिखा करो 7 d 7 a 7 b और उसके साथ में अगर हो सके तो option को भी type कर दिया करो क्यूं क्यूं कह रहा हूं क्यूंकि यह दिमाग में बैठ जाएगा याद हो जाएगा कि यह answer था यहर सबसे अच्छी बात होती है पता है revision revision होना चाहिए ठीक है very good exactly तो यहां पर fallacy किसी ने answer दिया भी किसी ने answer दिया संधी प्रावत कर रहे है सब शेयर करो देखो संधी प्रावत को basically यहां पर मजा आ रहा है इसका मतलब तो answer आया यहां पर संगीता कुमारी ने सबसे पहले चाहिए अच्छा प्राव करने पर क्या होगा सो करें आपके लिए तालिया वजबाऊंगा थे पांच किलो तालिया पैक करवा रखें पीच्री रूमें रख वार रखें जैसे ही सौ जाओगे तो रंत तालिया आपको इहां पर स्क्रीण पर देखेंगे यहां पर इस session का फाइदा दिख रहा होगा फाइदा दिख रहा थार प्लीज तो लिवर sweet gland endocrine gland या फिर kidney तीनों चीजे मैं mix कर रहा हूं physics, chemistry, biology अब क्या चाहिए भाहिया बच्चे की जान लोगे क्या question को देखो in the human body which of the following is ductless gland इनमें से कौन सा ductless gland है liver है sweet gland है endocrine gland है या फिर kidney है very good very good come on guys answer very good यहां पर आंसर आया endocrine gland so answer किस किस ने दिया था answer चिंटू ने दिया और रंजन ने दिया और रूपेंदर दिया जिन्होंने और ने दिया नाम मिस हो सकता है माप कीजेगा उसके लिए अगला question आपके लिए यह रहा a hydro fight is hydro fight क्या है अच्छा जितनी भी दोस्त यहां पर नए होने मैं बता दूँ आप मुझसे कैसे बाते कर सकते हैं अगर आप मुझसे बाते करना चाहते हैं लोके 247 science करके एक टेलेग्राम गुरूप है दो बार बोलके 247 science करके एक टेलेग्राम उसमें मेंबर बन जाना आज जाती ही और मेंबर बनके मुझे भीज़ेंस iya हम यहां भी मौजूद है रॉक करेंगे वह भी ठीक, तो वहाँ पर होता क्या है मान की चलिए मुझे आपको कोई कोशन है डाउट आया तो रंत देखोंगा ठीक है देखकर रप्लाइ किया ठीक है ओके चलिए आंसवर दिखे है हाइड्रोफाइट है क्या मेराइन एक एक्वेटिक एक प्लांट रूटलेस प्लांट ठीक है तो बिल्कुल एन एक्वेटिक इस समय के लिए डेटा बचा के रखा करो है ना डेटा बचा के रखा करो बिल्कुल इस समय के डेटा बचा के रखा करो लिंक लिंक दीजे तर यह टेलिग्राम पर टाइप करना है बस इतना भी टाइप करने में जानने के लिए ठीक है ढूड़ लीजेगा लॉके सर अड़ेट उपर से में टॉप पे मिलेंगे ऐसी बात ने चोटी मोटी फैकल्टी थोड़े ना हम च अगर इसे भी कोई गलत आंसवर दे तर इसे बहुत आसान कोशन अगर इसे भी कोई गलत आंसवर दे चाहे मैं बात करू राज कुमार मौर्या ने सही आंसवर दिया था सुनील ने सही आंसवर दिया था थैंक्यू ने सही आंसवर दिया थैंक्यू त्रिल से थैंक्यू ठीक है अगला कोशन देखो कोशन देखो कोशन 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 अगर इसे कोई गलत करता है तो सही में भीया आपके लिए तो कुवा भी खाली नहीं है कुवा भी कह रहा भी है मुझे जुरत नहीं है रहने दो मत कूदो इसमें पाप हो जाएगा बिलकुल तो इसने सभी ने आशर दिया ए पृतिभा सुगर मॉनिका अंकिता साहिल सभी ने एटीप भड़ दिया अमीनो ट्राइफ अभी टाइप करो ताकि याद रहे है कल के एक्जाम में जो आजाए तो याद रहे कि एटीप के फुल फॉर्म क्या है अगला प्रिश्ण आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा पूरे दो हचार रुपे के लिए रिवो मुझे देने हैं आप लोग को इन में से कौन सा अनाज मानव निर्वेत है जो पिरकृती में नहीं पाए जाता ओप्शन है ड्वार्फ वीट हाइब्रिड ट्रिकेट या फिर सोयाबीन आपको आंसर करना है इन में से देखें। kidding देखें। गयाईस 100 करने अब कुछ भी हो जाए सौ करने कुछ भी हो जाए सौ करने याद रहेगा। ठीक है आंसर करते चलिएगा डौर और फाइब्रिड या फिर हमारा ट्रीटिकेल या फिर सोया भीन आंसर करिएगा गाइस वेरी गुड वेरी गुड चलिया आंसर आया हमारा सी सी इसका सही आंसर आया बहुत अच्छा कर रहे हैं अगर आप लोग ऐसे आंसर कर रहे हैं वेरी गुड ठीक है बहुत अच्छा आ अन्य पौधों पर खालिस्तान के लिए नर भर रहते हैं देखिए अभी आपने सारी चीज़े को समझा दीरे-दीरे करके सारी चीज़ें आपके दमाग में भरती जा रहे हैं अच्छा साज याद होती जा रहे हैं तो जरूर है कि याद हो पहला फूड फिजिकल सपोर्ट श करके चड़ जाते हैं और फाइनली क्या होता है वहां पर वह उन्हें नुकसान पहुंचाने लगते हैं हला कि उनसे कुछ यूज नहीं करते मगर स्टिल उनकी चायां वायां कर देते तो उससे अच्छे से उन्हें रोशन नहीं मिल पाते और इस वज़ए से उन्हें थोड सपोर्ट यूज करते हैं ठीक है और नेक्स्ट कोशन इस गाइज अभी भी पांच की कमी और पांच और लाइए हाओ ड़स दा प्लांट सेल डिफर फ्रॉम एनिमल सेल आप लोग बताए कि प्लांट सेल किस तरह से अनिमल सेल से अलग है माइट्रो कॉंड्रिया सेल वॉल प्रोटो प्लाजम या फिर सैल नुक्लियासन में से कौन सा ऐसा कारण है जो प्लांट सेल को एक एनिमल सेल से अलग करता है आप लोगों ने जरूर सुना होगा कि कोई तो ऐसा होगा कोई तो ऐसा रीजन होगा रही नाम लेता हूं मैं फटाफट इश्मार रश्मी है यहा यहां से रेगुलर मिलेंगे तो हमय आप लोगो ने जितना उमीद की थी आप लोगों हमारी जो त्वेचा है वो इतनी सॉफ्ट होती है और जो प्लांट होते हैं उनके बाहर बेसिकली वो सॉफ्ट नहीं होते हैं बस दो की कमी तो कम्पीटर जी 100 हो चुके हैं और 5 किलो जो तालियां पैक करके रख रख हैं वो बजा दीजे जल्दी से बजा दीजे अगर पॉस कितना अच्छा प्रशन था पेपर में फस ता तो फसा देता है ना फसने से पहले जरूरी था इससे हाँ जो कह रहे हैं पीडियत भहिया टेलेग्राम गुरुप चाटने के लिए नहीं बनाया हुआ है कि वहां पर मैं बैठ कर आराम से खाना खाऊंगा आप लोग नहीं य अभी रेगूलर इन क्लास कल से मुझे जो 102 वाचिंग ना हो है अभी मुझे अभी कि इस क्लास में मुझे क्रॉमिस करके जाए किसल हम कल से 8-9 बजे आपके शेशन के वीट करेंगे तो बोलब प्रॉमिस गाइस ठीक है प्रॉमिस पक्का प्रॉमिस ठीक है कम्पीटर जी तालियां के बारे में कैसे देर हो रही है तालियां आ गए आपके लिए तालियां बजवाई गई है बहुत अच्छे ठीक है तो पीडियेफ भी मिल जाएगी डॉन्ट वरी गाइस ठीक है ओके तो आब आपके लिए मैं काम भी तो लाया हूँ ठीक है दो राउंड पर चलत बनाके रखेगा और यह रहा फोटो इसका फोटो लीजे नुमेरिकल होता हूंवर्क में मैं नुमेरिकल देता हूं क्यों देता हूं मैं नुमेरिकल इसलिए नुमेरिकल देता हूं ताकि प्रेक्टिस नुमेरिकल की भी हो सकते कर लाउंगा तो इसकूशन को सोल भी कराऊ आपके लिए अभी हमारा एक फोटो ले लिए चलिए मैं भी तयार आप भी तयार ठीक है ले लिजे फोटो जो कह रहे हैं सर हाँ जो आएंगे बिल्कुल देखें यार हाड वर्क कर रहा हूं आप लोगे साथ मिलकर मेहनत करता हूं कंटेंट बनाता हूं तो समझ रहे हो आप लोग के मुझे फल मिलना चाहिए आप लोग यहाँ पर जब आओगे नहीं देखने हैं तो मैं किसके लिए आउं समझ रहे हूं मैं यहाँ पर बैटा हूं यह लाइट वाइट जलवा रखें इतना सारा खर्चा कर रखा है मैं आप पर भीया ऐसे आऊं और सोचू कि यार बच्चे आएंगे यार पढ़ाऊ ना पढ़ाऊ तो जब आप आते हैं जब आप आते तो मुझे एनरजी मिलती है ठीक है जो कह रहे है सर आपने मौर्निंग में नहीं मौर्निंग में नहीं नहीं आना आठ बजे रात को ठीक है आठ सर फोटो ले लिया फोटो लेने के बाद लाइक बटन प्रेस कर दीजे ताकि मुझे खुशी हो अंदर ही अंदर से लगे कि हाँ यार मज आया ठीक है और प्रॉमिस करके जा रहे हो गाईस मुझसे पहले काफी सारे स्टूडेंट्स है जो प्रॉमिस करके गए मगर क्या बता हमारा टार्गेट 200 कराएगा थैंक्यू सो मज गाईस और लोकेशर अड़ा 247 साइंस यह मेरा टेलेग्राम गूरूप है से जोईन कर लेजएगा वहाँ पर मैं आपको PDF भी प्रोवाइड करा दूगा कल इसकी ठीक है क्योंकि आज अगर प्रोवाइड कराऊंगा तो आप के लिए एहमियत नहीं रह जाएगी शेशन जी थैंक्यू सो मज गाईस टेक केर बाबाय गूद नाइट